कहिए कैसे हैं आप? देखिए लाइफ में कुछ बातें ऐसी हैं जिन्हें अगर हमने सुन लिया, अच्छा ना सिर्फ सुन लिया बल्कि उसको समझ लिया, उसकी इम्पोर्टेंस को समझ लिया और अपनी लाइफ में उसको उतार लिया, तो हमारी ज़िंदगी बहुत हद तक, बहुत हद तक बेहतर बन सकती है। अब सोचने वाली बात यह है कि क्या है वो बातें। तो इसी बारे में आज मैं आपको जो मुझे लगता है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए कहने को तो बहुत सारी बातें ज़रूरी हो सकती हैं, लेकिन एक एक करके मैं आपको मतलब इसी सीरीज़ में कुछ बातें बताऊंगी। जैसे कि आज की वीडियो में मैं बता रही हूँ आपको तीन बातें जो कि मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो पहली बात है, ये जो दूसरी बात है, तीसरी बात है, ये पहली दूसरी तीसरी बात नहीं है, ये तीनों पहली ही बातें हैं, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो शुरू करूं। सबसे पहली बात, बस अब बहुत हो गया, मैच्योर बन जाइए, समझदार बन जाइए, दुनियादारी सीख लीजिए। ये क्या मतलब हुआ, कोई भी आके आपको बुद्धू बना जाता है, कोई भी आके आपकी फीलिंग्स के साथ खेल के चला जाता है, आपका जो भोलापन है इसका पूरा फायदा उठाता है। समझदार बनिए, समझदार बन जाइए। देखिए कुछ एक बातें समझनी है हमें कि कब क्या बोलना है, किस समय बोलना है, क्यों बोलना है, क्या बोलना है और कब चुप रहना है। फिर इसी के साथ साथ हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि हर किसी पे अंधविश्वास नहीं कर लेना, आंखें मूंद के। देखिए भगवान जी ने ना हम सभी को आंखें भी दी है, कान भी दिए है, नाक भी दिया है, सब कुछ दिया है। वो इसलिए दिया है कि हम अपने हिसाब से चलें, अपनी समझ के हिसाब से चलें, लेकिन हम तो दूसरों की समझ के हिसाब से चलते हैं, तो इसका यूज करना है। फिर अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल करना है। कई बार दूसरों की बातों में आके या भावनाओं में बहकर सब गड़बड़ कर देते हैं, हम सब गड़बड़ कर देते हैं। आपको पता है दुनिया की सबसे खतरनाक नदी कौन सी है? सबसे खतरनाक नदी भावना। भावना की नदी, सभी बह चले जाते हैं इसमें, बहे चले जाते हैं इसमें। तो रुक जाइए, जरा समझदारी से काम लीजिए, समझदार बन जाइए। देखिए ये ज़रूरी नहीं होता कि हर बारी हमें मतलब अपनी गलती से ही हम सबक ले, कई बार कहीं से देख सुन के भी हम सबक ले सकते हैं कि उसके साथ ऐसा हुआ था, मेरे साथ ऐसा ना हो तो कम से कम मैं तो सबक ले लूं। देखिए हर बारी ठोकर इसलिए थोड़ा ना लगती है कि हम गिर जाएं, इसलिए भी लगती है कि हम संभल जाएं। और रही बात लोगों की फितरत बदलने की, वो तो मान के चलिए हम नहीं बदल सकते। देखिए जैसे मान लीजिए नीम का पेड़ है, है ना, और मैं उसमें पानी दिए जा रही हूँ मीठा, कि भाई मैं मीठा पानी दूंगी तो इसकी कड़वाहट खत्म हो जाएगी। क्या कर दूंगी मैं कड़वाहट खत्म? नहीं, क्योंकि उसकी फितरत ही ये है। अब जैसे प्याज है, उसको मैं कितना भी प्यार से काट लूं, कितना भी हंस बोल के काट लूं, उसको आंखों में आंसू तो आएंगे ही, रुलाएगा तो वो सही। हम नहीं बदल सकते किसी की फितरत, जो उसकी नेचर है हम नहीं बदल सकते, ये मान के चलिए, फिर भी हम लगे हुए हैं कि हम उसको कहीं खो ना दें। अरे आप ये सोचिए, उसको खुश करने के चक्कर में, उसके साथ रहने के चक्कर में आप कभी खुद को ही ना खो डालें। सोच पता है क्या होनी चाहिए कि पहले मैं होशियार था, पहले मैं दुनिया बदलने चला था, अब अब मैं समझदार हूं, अब पहले मैं खुद को बदलने चला हूं। तो जो सबसे ज्यादा जरूरी है ना आज के टाइम में, आप मैच्योर बनिए, आप समझदार बनिए। ये जो दुनियादारी है ना, किस तरह से निभानी है, किस तरह से करना है, ये सीखिए। अब दूसरी बात, यत भावो तत् भवति। हम जैसी सोच रखते हैं हम वैसे ही बन जाते हैं। हम पॉजिटिव सोचेंगे हम पॉजिटिव बन जाएंगे, हम नेगेटिव सोचेंगे तो हम नेगेटिव बन जाएंगे। देखिए, जिंदगी मिली है, जिंदगी मिली है तो कुछ करके दिखाइए। अगर वक्त खराब है तो उसे बदल के दिखाइए। इसमें प्रॉब्लम क्या है? हम तो बैठ जाते हैं हाथ पे हाथ रख के, नहीं हम नहीं कर सकते, मतलब हम खुद को कम आंकने लगते हैं, नहीं नहीं मुझसे नहीं होगा, हम ये सोच बिठा लेते हैं और नेगेटिव होते जाते हैं। जबकि अगर हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकले, हम डर का सामना करें, हम बहुत आगे तक जा सकते हैं। मतलब हम सफल हो सकते हैं जिंदगी में, और सफल ही नहीं, लोग हमें अपनी प्रेरणा मानेंगे। मतलब इस कदर तक हम अपने आप को साबित कर सकते हैं। लेकिन क्या है, सोच बिठा रखी, नहीं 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 मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकती, मेरे बस का नहीं है, मैं नहीं हो सकता, मतलब ये हो ही नहीं सकता, मैं और इसे कर दूं, ना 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 ना। सोच पता है क्या होनी चाहिए कि देख लेना, एक दिन जरूर हासिल करके रहूंगा मैं ये अपनी मंजिल। अरे ठोकर है, जहर थोड़ी ना है कि इसको खाया और मैं मर गया। ये होनी चाहिए सोच कि भाई अब तो लग गई है बस तलब अपनी मंजिल को पाने की, अब तो खुद को झोंक दूंगा आग में। ठोकरें कहती हैं अरे क्या कर रहा है, मारा जाएगा। ठोकरें कहती हैं अरे क्या कर रहा है, मारा जाएगा। हौसला कहता है कोई ना कोई ना, देखा जाएगा, जो होगा देखा जाएगा। ये सोच होनी चाहिए। मैं बोला ना, यद भावो तद भवति। अगर हम अच्छा सोचेंगे, पॉजिटिव सोचेंगे, तो मतलब ही नहीं कि हमें उसका उल्टा मिले। बहुत जरूरी है ये अपनी लाइफ को बेहतर बनाने के लिए, जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए हमारी पॉजिटिव सोच। अब तीसरी बात, यहाँ सब सभी को जानते हैं, यहाँ कोई खुद को नहीं जानता। आप जानते हैं खुद को? जानते हैं आप खुद को? अच्छा, तो मुझे ये बताइए कि हमारा बेस्ट फ्रेंड कौन होना चाहिए था?
हमारा बेस्ट फ्रेंड कौन होना चाहिए था? हमारी सबसे बड़ी दौलत क्या होनी चाहिए थी? ऐसा कौन है जिसका हमें सबसे ज्यादा ख्याल रखना चाहिए था? ऐसा कौन है जिससे हमें सबसे ज्यादा प्यार करना चाहिए था? बताइए मुझे। इन सबका आंसर सिर्फ एक है, यहां कोई खुद को नहीं जानता। जानते हैं आप इसका आंसर क्या है? हमारी सेहत, हमारी हेल्थ। नहीं केयर करते, बिल्कुल केयरलेस है। अच्छा, पता सबको है कि हाँ अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, बस सिर्फ पता है। मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला कि सुन लेंगे और इसकी इंपॉर्टेंस को समझ लेंगे और उसको अपनी लाइफ में अप्लाई भी करेंगे। करते नहीं है ना, पता है कि हाँ सेहत का ख्याल रखना चाहिए, कितना रखते हैं? जब जब समझ आती है ना तब तक बहुत लेट हो जाता है। देखिए आपके पास कितनी धन दौलत हो, कितना ही सब कुछ क्यों ना हो, अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है ना, हर रिश्ते पर भारी है, हर रिश्ते पर। लेकिन हम इतने केयरलेस हैं, हम इतने महान हैं कि हाँ देख लेंगे, मतलब जब रिटायर होंगे ना तब पूरा ध्यान रखेंगे सेहत का, आज नहीं रख रहे। अनशन खाए जाएंगे, घूमना फिरना है नहीं, बैठे रहेंगे। मतलब जितना हम नेगेटिव इसको कर सकते हैं, जितना सेहत के साथ हम खिलवाड़ कर सकते हैं उतना करते हैं और खुश होके करते हैं, नहीं सोचते। जबकि इससे प्यार करना चाहिए, इसका ख्याल रखना चाहिए, सुबह उठते ही अपने पैर छूने चाहिए। इसका मतलब समझे आप, एक्सरसाइज करनी चाहिए सुबह उठ के, ऊपर हाथ ले जाके फिर अपने पैर नहीं छूते, ये करना चाहिए, बहुत जरूरी है। अपना ख्याल नहीं रखेंगे तो कैसे बात बनेगी? देखिए सीधी सी बात है, जितना हम खुद को खुद पर खर्च करेंगे ना, उतना ही बढ़िया हमें ब्याज मिलेगा। अरे उतनी ही बढ़िया हमें अपनी हेल्थ मिलेगी। नहीं तो क्या है, हेल्थ खराब हो गई तो क्या होता है, सबसे पहले क्या होता है, हम डिपेंडेंट हो जाते हैं दूसरों के ऊपर। दूसरा आएगा तो पानी पिलाएगा, दूसरा आएगा तो बेड ठीक करेगा, दूसरा आएगा तो ये करेगा, दूसरा आएगा तो ये करेगा, ऐसे डिपेंडेंट रहते हैं। तो सोच क्या होनी चाहिए पता है, ए खुदा हमें उम्र दराज ना करना, थोड़ा कम जी लेंगे लेकिन किसी का मोहताज ना करना। देखिए बहुत सिंपल सा फंडा है लाइफ का, वक्त सभी को मिलता है जिंदगी बदलने के लिए, लेकिन जिंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए। तो क्या समझे आप? देखिए जिंदगी है ना, ये हमारी जिंदगी, इसको जीने के लिए लड़ाई हमें खुद ही लड़नी पड़ेगी। और अगर हमें खुद पर यकीन है, खुद पर पूरा विश्वास है, तो हवा की ओट में भी चिराग बहुत शान से जलता है। समझ रहे हैं आप इस बात को?
वैसे बताएं आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो एक बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।